आईने हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DRDO के एक और ऑफर के बारे में जो कि LCA Navy को लेकर आया है और यह भारतीय नौसेना के समक्ष प्रस्तुत किया गया है। आपको याद होगा हाल ही में DRDO chief के द्वारा भारतीय नौसेना को तकरीबन 8 से 10 LCA Navy खरीदने की सलाह दी गई थी ताकि ये pilot training में इस्तेमाल किया जा सके। तो अब यहाँ पर कुछ और नई रिपोर्ट इसको लेकर सामने आई है, जहाँ पर बताया जा रहा है कि भारतीय नौसेना खुद LCA Navy को लेकर काफ़ी इंटरेस्टेड है और वो इस एम्बिशियस प्रोग्राम को काफ़ी ज़्यादा मॉनिटर कर रहे हैं। दरअसल वो pilot training से ज़्यादा बढ़ करके इस aircraft को देखते हैं और उनका कहना है कि ये aircraft carrier operations में भी पूरी तरीके से कैपेबल है, लेकिन इस समय जो एजेंसी की नज़र है या भारतीय नौसेना की नज़र है वो Aeronautical Development Agency के डेवलपमेंट पर टिकी हुई है, जो कि LCA Navy के अंदर Manned-Unmanned Teaming को डेमोन्स्ट्रेट करने वाले हैं। Manned-Unmanned Teaming टेक्नोलॉजी की बात करें तो ये एक रेवोल्यूशनरी कॉन्सेप्ट है जिसमें मैन फाइटर के साथ अनमैन्ड एरियल व्हीकल प्लेटफॉर्म जो है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे और ये सारी चीज़ें जो ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ हैं उनको काफ़ी इन्हेंस करेंगी। अब अगर हम Aeronautical Development Agency की बात करें तो वो ऑलरेडी जो MUM-T functionalities है इनको डेमोन्स्ट्रेट करने की तैयारी कर रही है, जिसमें LCA Navy platform का इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें formation flying, information sharing, task execution और इसके अलावा formation re- routing जो है वो शामिल होगा और recovery मिशंस भी शामिल होने वाले हैं। माना जा रहा है कि ये demonstration जो होने वाला है ये 2025 के अंत तक या 2026 की शुरुआत में किया जाएगा। और अगर ये demonstration सक्सेसफुली हो जाता है और Manned-Unmanned Teaming टेक्नोलॉजी जो है ये सक्सेसफुली डेमोन्स्ट्रेट कर दी जाती है तो इसका सीधा बेनिफिट हमें twin engine tech base programme में देखने को मिलेगा, क्योंकि ये सारी नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजीज हमें वहाँ पे भी देखने को मिलने वाली है। और इससे एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि टेडबीएफ की जो ओवरऑल कैपेबिलिटीज़ हैं ये काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाएंगी और जो पोटेंशियल बेनिफिट है MUM-T का ये काफ़ी सिग्निफिकेंट होने वाला है। इससे सिचुएशनल अवेयरनेस भी काफ़ी इंप्रूव होगी और जो ऑपरेशनल रीच है ये भी काफ़ी एक्सटेंड होगी। इसके अलावा जो पायलट्स का वर्कलोड है ये भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। तो वही DRDO ये भी चाहता है कि लिमिटेड नंबर्स में ही सही पर ये aircraft भारतीय नौसेना के द्वारा सेलेक्ट किए जा सके। दरअसल ये पहली बार नहीं था ये चीज़ें जब शुरू हुई हों। आपको याद दिला दें 6 फरवरी 2023 को भारतीय नौसेना के पायलट्स ने जब LCA Navy को अपने न्यूली कमीशन INS Vikrant पे लैंड करवाया था तो उसके बाद से ही कयास लगाए जा रहे थे कि LCA Navy हमें आज नहीं तो कल देखने को मिलेगा, क्योंकि 2018 के समय से अगर हम बात करें तो भारतीय नौसेना ने उस समय LCA Navy को लेकर बहुत ज़्यादा अपनी जो इच्छा है वो व्यक्त करी थी और ये कहा गया था कि जब INS Vikrant ऑपरेशनल हो जाएगा तो LCA Navy को भी ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। लेकिन बाद में वो फॉरेन मेड फाइटर जेट को शॉर्ट टर्म के लिए सिलेक्ट करने की बात करते हैं और उनका कहना है क्योंकि LCA Navy एक single engine light weight fighter aircraft है तो इसको फुल पोटेंशियल के साथ इस्तेमाल करना उनके लिए काफ़ी मुश्किल होगा और इसी कारण है कि वो टेडबीएफ के डेवलपमेंट पे फोकस करेंगे और भविष्य में टेडबीएफ वो फाइटर aircraft होगा जो INS Vikrant से ऑपरेट किया जाएगा। उसके बाद अप्रैल 2023 में लाइफिस डिफेंस की एक रिपोर्ट सामने आती है जहां पर कहा जाता है कि भारतीय नौसेना स्मॉल नंबर्स में ही सही पर LCA Navy fighters को खरीदने के लिए इच्छुक है ताकि इनका इस्तेमाल डेडिकेटेड ट्रेनिंग रोल में और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में किया जा सके, जो कि फ्रंट लाइन नेवल एविएटर्स के लिए काफ़ी ज़रूरी है और फ्यूचर कॉम्बैट एसेट के तौर पर इसको देखा जा रहा था। और बाद में ये कहा गया कि भारतीय नौसेना तकरीबन एक स्क्वाड्रन जो है LCA Navy की, इसको खरीदेगी और अपनी रिक्वायरमेंट को पूरा करेगी। ये सारी चीज़ें चल ही रही थी कि सितंबर 2024 यानी पिछले महीने ही DRDO chief का एक बयान सामने आता है, जहां पर वो स्पष्ट कर देते हैं कि वो भारतीय नौसेना के सामने एक प्रपोजल रख रहे हैं, जहां पर भारतीय नौसेना तकरीबन 8 से 10 की संख्या में जो LCA Navy प्लेटफॉर्म है इनको सेलेक्ट करे और अपनी जो ट्रेनिंग मिशन है इनकी शुरुआत करे। और भारतीय नौसेना भी खुद इसको लेकर इंटरेस्टेड है कि LCA Navy जैसे जो प्लेटफॉर्म है वो इंडक्ट किए जाएं, लेकिन भारतीय नौसेना इसके साथ ही साथ टेडबीएफ को लेकर ज़्यादा गंभीर नजर आई LCA Navy की तुलना में। डिफेंस एक्सपर्ट्स की बात माने तो वो LCA Navy को लेकर ज़्यादा सीरियस है। उनका कहना है कि अगर भारतीय नौसेना इन एयरक्राफ्ट्स को इंडक्ट करती है तो इसके बहुत सारे जो बेनिफिट्स हैं ये भारतीय नौसेना को देखने को मिलेंगे। ये एयरक्राफ्ट पहली बात तो जो टेस्ट टीम और फ्रंट लाइन फ्लायर्स हैं इनके बीच में जो गैप है उसको ब्रिज करने का काम करेगा। और इसके अलावा जो LCA Navy है ये रिगरस जब नेवल एविएशन में झोंका जाएगा तो इससे बहुत सारी जो इम्प्रूवमेंट्स है प्लेटफॉर्म में हमें देखने को मिलेंगी और जो लर्निंग है वो टेडवीएफ को और भी ज़्यादा मैच्योर करने में सहायता प्रदान करेंगी। अब क्योंकि भारतीय नौसेना इस समय जो हॉक ट्रेनर्स को इस्तेमाल करती है वो एयरक्राफ्ट कैरियर के डेक पे लैंड नहीं कर सकते, ना वहाँ से ऑपरेट किए जा सकते हैं, और इसमें एक बड़ा जो कैपेबिलिटी एज है ये भारतीय नौसेना को LCA Navy के साथ मिलेगा, जहां पर ये एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट भी किया जा सकता है और किसी युद्ध की स्थिति में या विषम परिस्थिति में आप इसे एज अ कॉम्बैट एयरक्राफ्ट भी इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके अलावा जो स्टोबार ऑपरेशन है इसमें जो पायलट्स हैं इनको ट्रेन करने में भी ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, जो कि अभी हम बाहर से करते हैं। सबसे खास बात तो यहाँ पर यह भी है कि बीतते समय के साथ भारतीय नौसेना का इंटरेस्ट भी लगातार यहाँ पर उतार चढ़ाव लेता रहा। कभी भारतीय नौसेना की तरफ से ये इशारे किए गए कि वो लिमिटेड नंबर्स में इनको खरीदेंगे, तो कभी भारतीय नौसेना ने इस प्रोग्राम को खुद ठंडे बस्ते में डाल दिया। लेकिन अब आपको समझना होगा कि भारतीय नौसेना को इस प्रकार के एयरक्राफ्ट की तत्काल ज़रूरत भी है, क्योंकि हमारे पास तकरीबन 40 मिग 29 के एयरक्राफ्ट है और अगर हमारे पास दो एक्टिव एयरक्राफ्ट कैरियर हैं तो आपको पता होगा कि प्रत्येक एयरक्राफ्ट कैरियर में अप्रॉक्सीमेटली 20 से 25 एयरक्राफ्ट की जरूरत पड़ेगी। यानी भारतीय नौसेना की इकलौती जो शोर बेस्ड स्क्वाड्रन है इसे भी हमें आईएनएस विक्रांत या आईएनएस विक्रमादित्य में मूव करना पड़ेगा। और यहाँ पर हमारे पास एक एक्सीलेंट अपॉर्चुनिटी आ जाती है LCA Navy को इंडक्ट करने की, क्योंकि शोर बेस्ड स्क्वाड्रन के खाली होने के साथ ही एक जो गैप है वो भी क्रिएट होगा और उस गैप को फिल करने की जिम्मेदारी हम LCA Navy के कंधे पर दे सकते हैं और LCA Navy पूरी तरीके से कैपेबल है इस जिम्मेदारी का निर्वहन करने के लिए। भले ही LCA Navy मैक्सिमम पेलोड के साथ एयरक्राफ्ट कैरियर के डेक से ऑपरेट ना कर सकता हो, लेकिन ये मैक्सिमम पेलोड के साथ जो शोर है उससे ऑपरेट कर सकता है, जहां पर शोर बेस्ड फैसिलिटी से हम जो मिशन है उनको भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और यही कारण है कि इस समय LCA Navy को लेकर जो वकालत है वो हो रही है, क्योंकि LCA Navy आराम से अगर हम बीबीआर कॉम्बैट की बात करें तो एस जैसी मिसाइल्स को भी कैरी कर सकता है, जो कि इसकी कॉम्बैट कैपेबिलिटी को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर देंगे। अब अगर हम Naval LCA के प्रोटोटाइप की बात करें तो अभी प्रेजेंट समय पे जो दो फ्लाइंग प्रोटोटाइप है ये हमें देखने को मिल रहे हैं और थर्ड जो है ये डेवलपमेंट के फाइनल स्टेजेस में है।
जो पहला प्रोटोटाइप है ये एन पी वन है, जिसे K H N T three zero zero one के नाम से जाना जाता, जाना जाता है। ये ट्विन सीटर एयरक्राफ्ट है जिसका डेवलपमेंट 2003 में शुरू हुआ था और इसकी पहली उड़ान 27 अप्रैल 2012 को पूरी की गई। और ये एक सिग्निफिकेंट माइलस्टोन था हमारे लिए, क्योंकि इंडियन एविएशन हिस्ट्री में पहली बार हुआ था कि हमने किसी भी एयरक्राफ्ट के नेवल वेरिएंट को तैयार किया हो और इसने अपनी जो कंपैटिबिलिटी टेस्ट है इसको पूरा भी कर लिया है। और सबसे खास बात तो ये है कि इसने एन पी वन ने अपना जो मेडन फ्लाइट टेस्ट है उसे सोर बेस्ड फैसिलिटी गोवा से 20 दिसंबर 2014 में ही पूरा कर लिया था। सेकंड प्रोटोटाइप है एन पी टू, जिसको हम K H N three zero zero two के नाम से जानते हैं। ये एक सिंगल सीटर एयरक्राफ्ट है जिसकी पहली उड़ान 7 फरवरी 2015 को पूरी की गई थी। और थर्ड प्रोटोटाइप जो है एन पी फाइव है, जो कि इस समय अपने डेवलपमेंट के अंतिम स्टेजेस में है और इसने भी अपनी उड़ान को लगभग लगभग पूरा कर लिया है। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि भारतीय नौसेना एन पी फाइव को लेकर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है, क्योंकि ये जो एयरक्राफ्ट है ये विशेषतया भारतीय नौसेना की रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखकर बनाया गया है। और भले ही नेवल प्रोजेक्ट ऑफिस बेंगलुरु शुरुआती समय में इसको लेकर उतना इंटरेस्टेड न रहा हो, लेकिन अब इस प्रोग्राम को क्लोजली मॉनिटर कर रहा है, क्योंकि भारतीय नौसेना एन पी फाइव के डेवलपमेंट में इंटरेस्टेड भी है और उनका मानना है कि यही जो वेरिएंट है आने वाले भविष्य में इनके जो प्रोडक्शन वेरिएंट है भारतीय नौसेना को ज्वाइन भी करेंगे। तो यहाँ पर भारतीय नौसेना के लिए ऑप्शंस खुले हुए हैं। अब ये भारतीय नौसेना को डिसाइड करना है कि उन्हें LCA Navy चाहिए या नहीं, बल्कि DRDO तो लगातार इसको पुश कर ही रही है। तो आपको क्या लगता है, भारतीय नौसेना को LCA Navy की तरफ जाना चाहिए या नहीं? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।